दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, शास्त्रों में महिलाओं को घर की लक्ष्मी माना जाता है। शादी के बाद जिस घर में वो जाती हैं उसका भाग्य उस घर से जुड़ जाता है। दोस्तों, अगर वो चाहें तो उस घर को स्वर्ग बना देती हैं, लेकिन कई बार महिलाएं जाने अनजाने में ऐसी गलतियां कर बैठती हैं जो ना सिर्फ घर में कंगाली लाती हैं, बल्कि इससे पति की तरक्की में भी बाधा आती है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि महिलाओं द्वारा किए गए किन कामों से पति कंगाल और भिखारी हो जाता है। तो दोस्तों, इसके लिए आपको वीडियो अंत तक देखना है और अच्छी तरह से समझना है। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप इसे लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। तो चलिए दोस्तों, आज का ज्ञानवर्धक वीडियो अब शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला पॉइंट है सुबह देर से उठना। दोस्तों, महिलाएं घर की लक्ष्मी होती हैं, ऐसे में उन्हें सुबह जल्दी उठकर पूजा पाठ करना चाहिए। जिस घर की औरत सुबह लेट उठती है वहां माता लक्ष्मी कभी वास नहीं करती हैं। साथ ही सूर्यास्त के बाद महिलाओं को कभी सोना भी नहीं चाहिए। इससे न सिर्फ धन की कमी होगी, बल्कि आपकी पति की तरक्की में भी बाधा आएगी। दोस्तों, दूसरा पॉइंट है नाक पर गुस्सा रखना। शास्त्रों में कहा गया है कि जहां शांत स्वभाव की महिलाएं अपने घर को स्वर्ग बना देती हैं, वहीं उनका गुस्सा सब कुछ बिगाड़ भी सकता है। ऐसे में बेहतर होगा कि आप अपने गुस्से पर काबू रखें। जिस स्त्री के घर में क्लेह क्लेश का माहौल बना रहता है, वहां माता लक्ष्मी का वास कभी भी नहीं होता है और ऐसा घर हमेशा गरीबी और कंगाली से जूझता रहता है। दोस्तों, अगला पॉइंट है झाड़ू को पैर मारना। शास्त्रों के अनुसार झाड़ू को पैर या ठोकर मारने से माता लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं, क्योंकि ये उन्हीं का रूप है। इतना ही नहीं, इससे घर में दरिद्रता भी आती है, इसलिए कभी झाड़ू को पैर ना मारें। इसके अलावा घर की महिलाओं को कभी भी घर के अंदर गंदगी व झूठे बर्तन नहीं रखने चाहिए, क्योंकि इससे भी माता लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं। साथ ही ये कंगाली के साथ अन्य परेशानियों का कारण भी बनता है। दोस्तों, अगला पॉइंट है किसी को ना दें ये चीजें। शादीशुदा महिलाओं को अपनी सिंदूरदानी, पायल और चूड़ी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। इससे ना सिर्फ आपके रिश्ते में प्यार कम होगा, बल्कि ये आर्थिक हानि का कारण भी बनेगा। अक्सर महिलाओं को आदत होती है वे दूसरों की चीजें इस्तेमाल करती हैं और अपनी चीजें दूसरों को इस्तेमाल करने के लिए दे देती हैं। ऐसे में कपड़ों तक की बात तो ठीक है, लेकिन कुछ महिलाएं अपने गहने भी दूसरों को दे देती हैं, जो कि शास्त्रों में गलत बताया गया है। सुहागिन महिला को अपने सुहाग की निशानी कभी भी किसी को नहीं देनी चाहिए।
दोस्तों, अगला पॉइंट है सूर्यास्त के बाद ना करें ये काम। दोस्तों, महिलाएं पूरा दिन घर की सफाई में लगी रहती हैं, ऐसे में उन्हें नहाने का समय शाम को ही मिलता है। कई बार महिलाएं शाम को बाल भी धोती हैं और बालों में कंघी भी करती हैं, लेकिन सूर्यास्त के बाद महिलाओं को कंघी नहीं करनी चाहिए और ना ही टूटे हुए बाल घर से बाहर फेंकने चाहिए। इससे घर पर नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव पड़ता है। इसके अलावा सूर्यास्त के बाद झाड़ू पोछा ना लगाएं। इसके साथ ही सूर्य ढलने के बाद किसी को उधार नहीं देना चाहिए। साथ ही दिन ढलने के बाद दूध, दही, प्याज और लहसुन किसी को ना दें। इससे आपके घर की लक्ष्मी दूसरे के घर में चली जाती है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि पत्नी के ये काम करने से पति जल्दी ही कंगाल और भिखारी हो सकता है। दोस्तों, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप रहिए स्टे मोटिवेट, स्टे फियरलेस। जय हिंद।